Hello everyone, welcome to CivilStap Teaching Exam and welcome to the biology session, जिसके अंदर हम बात करेंगे आपके HP PGT Commission के अंदर बायोलॉजी के क्वेश्चन पेपर के अंदर आए हुए आपके पिछले कुछ सालों के सवाल, यानी कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन सीरीज में आप सबका स्वागत है। आज जो हम करेंगे आपका एज यूजुअल, जैसे कि हम हमेशा एवरी वीक हम इसी बारे में डिस्कस करते हैं और हर एक वीडियो के अंदर जो है जो भी आपकी पीजीटी से रिलेटेड हमने की है उसके अंदर हमने बात की है आपके प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस की। तो जैसे कि हम पहले से जानते हैं कि प्रीवियस ईयर क्वेश्चन पेपर हम क्यों लेते हैं, ताकि हम एनालाइज कर सकें कि किस तरह के सवाल पूछे जाते हैं, किस तरह के क्वेश्चंस हैं, किस तरीके के आंसर्स उसके होने चाहिए, किस तरीके से वो आपका जो है एक, अ, आपको प्लेटफॉर्म तैयार करेगा आपके मेन एग्जाम के लिए। तो जब हम बात करते हैं मेन एग्जाम की, यानी कि we are talking about the PGT commission, तो अब क्योंकि जब हम प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस देखेंगे तो उससे हमें ये समझ आएगा कि एग्जामिनर किस तरह के सवाल पूछता है। सवाल पूछने के साथ साथ हमें ये भी समझ आएगा कि हमें किस लेवल की तैयारी करनी है। तो अगर आप इस वीडियो के अंदर नए हैं उनके लिए ये इन्फॉर्मेशन है कि ये जो सीरीज़ है ये स्पेसिफिकली आपके लिए है, ताकि आप एक तो पहले पेपर एनालाइज कर सके कि आपको जो लेवल है वो किस तरीके से पूछा गया है। दूसरी चीज़ ये है कि आप ये भी पता लगा सकते हैं कि आपको किन टॉपिक्स पे ज़्यादा फोकस करने की ज़रूरत है। और तीसरी चीज़ है कि आपको, अ, जो आपका टॉपिक्स हैं, जैसे बायोलॉजी के अंदर बॉटनी है, ज़ूलॉजी है, किस पे ज़्यादा फोकस किया गया है। और जो क्वेश्चंस के अंदर आपके एमसीक्यूज होते हैं, यानी कि ऑब्वियसली मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस के अंदर जो आपके पास ऑप्शंस हैं वो किस तरीके के ऑप्शंस हैं, ठीक है। अब वो ऑप्शन आपके लिए किस तरीके से काम कर रहा है, क्या वो एक टॉपिक की तरह काम कर रहा है या फिर वो आपके लिए एक रेफरेंस की तरह काम कर रहा है, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आपको उसमें देखनी है। तो आज की जो सीरीज़ है वो भी आपकी, अ, टीजीटी, अ, सॉरी, अ, आपकी पीजीटी कमीशन से रिलेटेड है। So my name is Nikita और हम डिस्कस करेंगे आपके previous year questions for the subject biology. छोटी सी इंफॉर्मेशन है, that is CivilStap Teaching Exam आपके लिए लेकर आया है पेड इनिशिएटिव्स, जिसके अंदर आपके जो बैचेस है they are for your TGT and your PGT as well. तो अगर आप पीजीटी की तैयारी कर रहे हैं तो उसका जो फ्रेश बैच है it is being starting from your eighteenth, eleventh of December 2023 PGT का, और टीजीटी का जो स्टार्ट हो रहा है वो रहा आपका एटीन्थ ऑफ दिसंबर 2023। जो आपके, अ, वो हैं courses, they are for your non medical, medical, arts and commerce for the exam TGT. और क्योंकि जो पीजीटी एग्जाम होता है वो कैसा होता है, हमारा कोर्स स्पेसिफिक होता है, यानी कि सब्जेक्ट स्पेसिफिक होता है, इसलिए जो आपको पीजीटी एग्जाम, जो आपका एग्जाम है उसके लिए जो आपके पास कोर्सेज है for your Hindi, geography, English, Mathematics, Biology, Political Science, ठीक है, हिस्ट्री, सबके लिए है। कोई भी फर्दर इंफॉर्मेशन हो, आपको पूछना हो, कुछ भी पूछना हो एग्जाम से रिलेटेड, तो आप यहाँ पर दिए गए नंबर पे कॉल कर सकते हैं। दिस इज द नंबर, ठीक है जी। अब ये नंबर है, अब इस पे आप जाकर कॉल कर लीजिए, क्वेरी जो आपकी है वो पूछ लीजिए, जो भी आपकी क्वेरी है रिलेटेड टू द एग्जाम, ठीक है जी, आपकी हर एक क्वेरी को जो है वो एंटरटेन किया जाएगा।
अब शुरू करेंगे हम आज का सेशन। तो सेशन के अंदर जो सबसे पहला सवाल है वो ये है, which of the following is not a hereditary disease. Basically इसमें ये पूछा जा रहा है कि आपके पास, आपके पास चार ऑप्शन दिए गए हैं, इसमें से कौन सी डिजीज जो है वो आपकी हेरिडिटरी डिजीज नहीं है। नहीं है का मतलब क्या होता है? पहले तो हेरिडिटरी डिजीज क्या है, जो आपकी एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन में ट्रांसफर हुई है, that is your hereditary disease. अब इसमें से कौन सी डिजीज नहीं है? पहला है आपका थैलेसेमिया, फिर है सिस्टिक फाइब्रोसिस, क्रेटिनिज्म या फिर हीमोफीलिया। अब ये जो क्वेश्चन है ना, बेसिकली ये हमसे पूछा गया है। वैसे तो अगर आप देखोगे तो ये आपका ह्यूमन हेल्थ डिजीज से क्वेश्चन है। दूसरी चीज अगर मैं आपसे बताऊं तो ये क्या है आपका, अगर आप हर एक डिजीज पे ध्यान दोगे तो ये कहीं ना कहीं आपने क्लास ट्वेल्थ के अंदर भी पढ़ी होगी, इलेवेंथ के अंदर भी पढ़ी होंगी, है ना, सारी चीजें पढ़ी होंगी। अब इसमें से एक ऐसी डिजीज है जो हेरिडिटरी नहीं है, यानी कि एक जनरेशन से दूसरी जनरेशन के अंदर ट्रांसफर नहीं होती है, यानी कि पेरेंट्स से नहीं मिलती है, जीन्स के अंदर नहीं है। तो इसका जो करेक्ट आंसर बनेगा वो बनेगा आपका option number C, that is cretinism. क्योंकि जो क्रेटिनिज्म है it is related to the glands, hormone से रिलेटेड जो है वो आपकी ये डिजीज है, ग्लैंड्स से रिलेटेड है, इसलिए जो ये आपकी डिजीज है वो आपकी हेरिडिटरी नहीं है, but it is related to the hormones, that is cretinism. और ये बेसिकली आपको, अ, अ, चाइल्ड के अंदर मिलती है, ठीक है, बच्चों में ज्यादातर पाई जाती है। थैलेसेमिया है, that is related to your blood, haemophilia related to blood, cystic fibrosis भी आपकी क्या है, लाइफ थ्रेटनिंग इनहेरिटेड डिजीज है। तो क्रेटिनिज्म जो है वो आपका हेरिडिटरी डिजीज नहीं है, ये इन्फेंट्स के अंदर होता है, जिसके अंदर क्या होता है आपका डिक्रीज इन द सिंथेसिस और secretion of hormone basically related to the thyroid. Thyroid hormone, अ, के अंदर जो आपका वो होता है, अ, थायराइड जो ग्लैंड है उसके अंदर जो हार्मोन है दैट इज थायरॉक्सिन, जहां से आपका क्या बनता है ये वाला T three and T four hormone है आपका थायराइड के अंदर हार्मोन्स हैं, इनकी सिंथेसिस कम होती है, इसलिए वहां पर आपकी जो डिजीज है that is called as cretinism. अगर हम सिस्टिक फाइब्रोसिस की बात करें तो ये लाइफ थ्रेटनिंग है, but it is your inherited disease and it can affect multiple organs at a time, ठीक है। तो अब ये क्या होता है आपको, किसकी वजह से होता है, it is due to the defective gene, cystic fibrosis की वजह से, जो कि बॉडी के अंदर थिक और स्टिकी म्यूकस प्रोड्यूस करता है। अब यही म्यूकस जो है वो आपके लंग्स के अंदर आता है और पेंक्रियास के अंदर भी क्या हो जाता है, बिल्डअप हो जाता है, वहीं पर आपको क्या हो जाता है, ये बेसिकली ये स्टोर हो जाता है एक तरीके से। तो this is called as cystic fibrosis and it is also your inherited kind of disease. Next is thalassemia, ये भी इनहेरिटेड है, ब्लड डिसऑर्डर है, जो क्या करता है आपका लिटिल हीमोग्लोबिन, आपकी बॉडी के अंदर जो है वो हीमोग्लोबिन की फॉर्मेशन बहुत कम हो जाती है, जिसे हम थैलेसेमिया कहते हैं, and it is also genetic disorder, blood disorder है। हीमोफीलिया में क्या होता है आपका क्लॉट नहीं बन पाता, तो जैसे मान लीजिए कि किसी तरह की इंजरी हो गई है तो अब क्या होगा, उसमें क्लॉट नहीं बन पाएगा, तो बेसिकली ब्लड जो है it loses the capacity to build the clot and it is also इनहेरिटेड, ये भी क्या है, यूजुअली इनहेरिटेड है। तो तीनों की तीनों डिजीज इनहेरिटेड है except the cretinism because it is it is related to the thyroid gland. Next question, एक सडन चेंज आना स्ट्रक्चर और function of a gene. A sudden change in the structure and function of a gene is called as. तो बेसिकली ना यहाँ पर जो आपका की टर्म है वो है आपका सडन चेंज। सडन एक तो तुरंत है और चेंज है एकदम से, अगर आपको कोई चेंज मिले स्ट्रक्चर फंक्शन में किसी जीन के, उसको हम क्या कहते हैं, वेरिएशन, म्यूटेशन, लिंकेज, हेरिडिटी। अब जो हेरिडिटी है वो एक जनरेशन दूसरी जनरेशन में है, लिंकेज आपके कहीं ना कहीं क्रोमोसोम से रिलेटेड है, वेरिएशन जो होते हैं वैरायटी आती है जब आपकी एक या एक, जब आपकी दो ऑर्गेनिजम्स जो होते हैं दे हैव बीन हाइब्रिडाइज्ड, तो वो हाइब्रिडाइजेशन का काम है, तो ये कहीं ना कहीं आपके पॉजिटिव सेंस में जाता है। But when we talk about mutation, so it's a sudden change जो आपकी किसी भी जीन के अंदर आता है, and this kind of mutation can lead to any kind of disorder as well. तो ये भी म्यूटेशन जो है किसी तरह का डिसऑर्डर, किसी तरह की डिजीज, किसी तरह का डिफेक्ट, कुछ भी जो है वो बॉडी के अंदर कॉज कर सकते हैं, इसलिए हम इसको म्यूटेशन को बेसिकली नेगेटिव टर्म में लेकर जाते हैं। पॉइंट म्यूटेशन हो सकती है, फ्रेम शिफ्ट म्यूटेशन भी होती है। तो mutation is in itself a very vast कह सकते हो, ठीक है, क्योंकि इस टॉपिक को आप बेसिकली जेनेटिक्स के अंदर करते हैं, हम इसको जेनेटिक्स में करते हैं वो भी इन डिटेल, तो वहां पर आता है आपका ये म्यूटेशन। डन। नेक्स्ट, बर्ड्स के अंदर क्रॉप मिल्क जो है वो कौन प्रोड्यूस करता है, मेल, फीमेल या बोथ मेल एंड फीमेल। अब बेसिकली क्या होता है, वैसे तो फीमेल भी आप कहीं जगह देखोगे तो वहां पर लिखा होता है कि फीमेल ही प्रोड्यूस करती है, ठीक है। अब मैक्सिमम जगह जब हम पिजन की बात करते हैं, कुछ स्पेसिफिक बर्ड्स की जब हम बात करते हैं, तो यहाँ का आंसर जो है वो बन जाता है both A and B, that is both male and female. इसके अंदर क्या होता है आपका मेल और फीमेल पिजन्स स्पेसिफिकली अगर हम बात करें तो they produces a nutrient rich substance in their crop to, to feed their young, जिनको हम स्क्वैब्स कहते हैं। और ये जो सब्सटेंस है वो किससे लिंक्ड है, मतलब लैक्टेशन की तरह यूज होता है मैमल्स के अंदर, that is why we call them as the pigeon milk. तो ये जो आपका क्रॉप मिल्क है it is produced by both male and female, तो ये दोनों के अंदर आता है, ठीक है जी। तो ये बर्ड्स के अंदर है, तो क्लासिफिकेशन से भी आ जाता है, समटाइम्स रिप्रोडक्शन से भी आ जाता है, ठीक है। तो पीजीटी की जो तैयारी है वो बहुत ही डिफरेंट है अगर हम बात करते हैं टीजीटी की, तो आप इनकी तैयारियों को सेम मत समझना, क्योंकि जो लेवल ऑफ क्वेश्चन है वो आप देख रहे हो यहाँ पर, वो भी अलग है। बेशक डायरेक्ट तरह के क्वेश्चन है, पर डायरेक्ट में भी देखो कि वो किस लेवल पर जा रहा है। डेप्थ क्वेश्चन की जानना बहुत जरूरी है, क्योंकि वही डेप्थ आपको डिसाइड करेगी कि आपको कहाँ तक पढ़ना है। जैसे कि अगर आप सिंपल सी एक चीज ले लो, तो अगर आप टीजीटी में कर रहे हो तो आप सेल को टीजीटी में सिर्फ सेल की यूजुअली नॉर्मल जो आप पढ़ते आ रहे हो थोड़ा सा एडवांस कर लेते हो ग्रेजुएशन तक, लेकिन इसी सेल, सेल को अगर आपको पीजीटी के लिए करना तो आप इतना एडवांस करते हो कि उसके अंदर आपको कुछ स्ट्रक्चर्स के भी कई बार जाना पड़ता है डिटेल में। जैसे विटामिन है तो आपको उनको डिटेल में करना पड़ता है, उनके स्ट्रक्चर्स करने पड़ते हैं। तो पीजीटी और टीजीटी में बड़ा फर्क है, ठीक है। तो ये आपकी है और आपको ये ऑब्वियसली जो है पोस्ट ग्रेजुएट है और ये आपका क्या है मास्टर्स लेवल तक का जाएगा, इसलिए जो चीज़ें होंगी वो भी मास्टर लेवल से ज़्यादा पूछी जाती है। आउल क्या है, डाई डायूर्नल है या क्रेस्पस्कुलर है या फिर वेस्पटीन है या फिर नॉक्टर्नल है। तो आपके जो आउल है वो क्या है, अगर आपने इनके बारे में डिटेल में कभी पढ़ा हो तो देखना मैक्सिमम ये ए, बी और डी दोनों आउल है, but majority of the owls क्या होते हैं, दे आर नॉक्टर्नल। तो अब ये डायूर्नल, ठीक है, और ये वेस्पटीन, ये सब क्या है वो भी देख लेते हैं। आउल्स जो है वो मेनली, मोस्टली और मेजोरिटी में दे आर नॉक्टर्नल, यानी कि they are active at night and during twilight, ठीक है। तो ये बेसिकली दे आर एक्टिव कब होते हैं, वो नाइट में। कुछ आउल स्पीशीज जो होती है वो ज्यादा फ्लेक्सिबल होती है और वो हंट कब करती है, मॉर्निंग में। तो कुछ मॉर्निंग में भी करते हैं सम, जिसको हम बोलते हैं क्रिपस्कुलर या क्रेपस्कुलर, जैसे भी आप इसको प्रोनाउंस करते हैं। उसमें जो एग्जाम्पल्स हैं वो है आपका पिग्मी आउल, वो आपका इसमें आ जाता है। ये भी आउल की ही क्लासेस है, वैरायटीज हैं। कुछ आउल जो होते हैं डायूर्नल, यानी कि दे स्लीप एट नाइट, तो इसके अंदर आपके आते हैं शॉर्ट ईयर्ड आउल, जो कि आपके गैलप, ठीक है जी, गैलापागोस आइलैंड्स के ऊपर है, नॉर्मली एक्टिव रहते हैं ड्यूरिंग द डे। फिर आता है वेस्पर्टीन एनिमल्स जो एक्टिव होते हैं एट द डस्क टाइम, और इसमें आते हैं आपके फ्लाइज एंड मॉथ, कुछ बैट्स भी आते हैं और कुछ आउल्स भी आते हैं। तो ये आपके क्या है, वेस्पर्टीन है। वेस्पर्टीन एनिमल्स जो होते हैं वो अपनी एक्टिविटी सीज कर देते हैं during the hours of full darkness and they do not resume until the next evening. तो ये कुछ आपकी क्या है, आपके लिए यहाँ पर एक्सप्लेनेशन जो है वो यहाँ पर इसीलिए मेंशन की गई है कि आप थोड़ा सा, आप चाहे तो आप वीडियो पे ध्यान देके इसका स्क्रीनशॉट लेके these, uh, explanations will be helpful for you all. अगर आपको, uh, डिटेल में कोई चीज़ करनी है या आपको लगता है कि आपको कॉन्सेप्ट समझना है तो ये चीज़ें जो है वो आपको बहुत ज़्यादा हेल्प करेगी। तो you can also take a screenshot of the slide as well, explanation जहां पर आपको एक्सप्लेनेशन दी गई है। तो बेसिकली आउल्स जो होते हैं दे आर मेनली नॉक्टर्नल, तो ज़्यादातर क्या होते हैं वो नॉक्टर्नल होते हैं। Done, okay. Next question, monkeys क्या है? डिजिटिग्रेड है, प्लांटिग्रेड है, अंगुलीग्रेड है या फिर ब्रेडिपस है। तो अब ये बेसिकली है क्या, ये ती-, चारों तरीके की क्या है आपके, हाउ दे वॉक, मतलब कि लोकोमोशन का मोड है, किस तरीके से वो मूव करते हैं, फुट पे, टोज पे, ग्रूव्स पे, सॉरी हूव्स पे, कैसे कर रहे हैं वो, वो आपको यहाँ पर बताना है। तो मंकीज जो आप, अब आप देख, अब आप इमेजिन भी कर सकते हो, आप, आप ध्यान से कभी आपने देखा हो तो मंकी जो होते हैं वो कैसे वॉक करते हैं, डिजिटिग्रेड है, प्लांटिग्रेड है, अंगुलीग्रेड है या फिर आपके ब्रेडिपस है। इन सारी चीजों से पहले आपको ये भी पता होना चाहिए कि इन चारों का मतलब क्या है, है ना। तो ये लोकोमोशन के वो है, इसीलिए मैं कह रही हूँ कि जब तैयारी करेंगे तो इस तरीके से करेंगे कि सारी चीजें आपकी क्लैरिफाइड होनी चाहिए। ये क्वेश्चंस हैं आपके पीजीटी के अंदर, right. So correct answer of this question is option number B, that is plantigrade. Let us now understand what is the difference between all of the options. Plantigrade animals जो होते हैं they walk with their heel supporting the body weight.
तो अपनी हील पे वो क्या करते हैं, वॉक करते हैं। अब आप इमेजिन कर सकते हो कि मंकीज कैसे वॉक करते हैं। उसके बाद डिजिटिग्रेड्स जो होते हैं they walk on their toes और फिंगर्स, इसलिए उनको डिजिट, डिजिट्स यानी कि टोज और फिंगर्स पे करते हैं। They do not touch their heel, वो अपने हील को टच नहीं करते हैं टू द ग्राउंड। सो इसमें आते हैं आपके अफ्रीकन मंकीज जो डिजिटिग्रेड है आपके क्वाड्रुपेड्स हैं, जिनका मतलब दे वॉक लाइक डॉग्स और कैट्स। तो इसमें आते हैं आपके अफ्रीकन मंकीज। तो अगर अफ्रीकन मंकी पे आपको आ गया और आपको लगे कि हमने तो प्लेटिग्रेड्स पढ़ा था या प्लांटिग्रेड पढ़ा था, बट यहाँ पे एक्सेप्शन है, अफ्रीकन मंकी की अगर बात करेंगे तो they will be digitigrade. Then फिर आता है unguligrade, they walk on the tips of the digit, tips पे वॉक करते हैं ऑफ द डिजिट्स और हूव्स, ठीक है। और इसके एग्जाम्पल्स हैं आपके हॉर्सेस, कैटल, गोट, शीप और जिराफ। ब्रेडिपस जो है आपकी, this is the genus of three toed sloth, और ये इसका मतलब होता है स्लो फुटेड। तो पाँच तरह की लिविंग स्पीशीज है जो आपकी थ्री टोड स्लॉथ्स यानी कि ब्रेडिपस के अंदर आती है। तो यहाँ पर आपको यहाँ पर वो मेंशन की गई है। अब this question also makes the most expected question for all of you for the exam. तो अगर आपको ध्यान से देखोगे तो यहाँ से भी क्वेश्चन बन सकता है आपका। चार ऑप्शंस लगाकर एक, एक तीन यहाँ से उठाकर एक और आपका वो बना सकते हैं। जैसे पिग्मी थ्री, अब आपने पिग्मी आउल तो वहाँ भी पढ़ा है, तो आपको ये अगर ये ब्रेडिपस दे दी तो आपको पता चल जाएगा कि ब्रेडिपस है तो ब्रेडिग्रेड होगा, या ब्रेडिपस जो है वो आपका थ्री टोड स्लॉथ है। लेकिन यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ऑप्शंस के जो कॉमन से नेम है उन पे आपका क्वेश्चन बन सकता है। तो they are basically three three toed sloths हैं और इनका नाम जो है they are called as slow footed as well. Next question, scaly ant eater belongs to order. Scaly है, आंट ईटर है, वो कौन से ऑर्डर से बिलोंग करता है? ठीक है, यूथेरिया, मेटाथेरिया, प्रोटोथेरिया या एडेंटाटा। तो अब जो एडेंटाटा है या कोई भी आपका है तो आपको ये क्या है, आपके एनिमल किंगडम से क्लास, ये क्लासिफिकेशन ऑफ एनिमल किंगडम्स होती है, वहाँ पर भी आप इनको पढ़ते हो। ठीक है, वहाँ नहीं पढ़ोगे तो आप कहाँ पे पढ़ोगे इनको? एनवायरमेंट के अंदर भी पढ़ लेते हैं। ठीक है, तो there are, uh, plenty of topics जहाँ पर वो they are interlinked with each other. तो अगर आपने इसको एनिमल किंगडम में नहीं देखा है तो आप इसको इकोसिस्टम में देखेंगे जब हम आपका एनवायरमेंट करते हैं उसके अंदर। So the answer of this question is option number A, that is Eutheria. अब देख लेते हैं इनका मतलब क्या है। तो स्केली आंट ईटर जो है वो यूथेरियन मैमल है। यूथेरियंस का मतलब क्या है? They includes your Cretaceous mammals. कुछ और एग्जाम्पल्स जो आपके इसके अंदर आते हैं वो होते हैं आंट ईटर्स, ठीक है जी, और आर्माडिलोज और स्लॉथ। मेटाथेरियन वो आपके इंक्लूड करते हैं, where they are basically, uh, similar to the marsupials, ठीक है जी। और प्रोटोथेरियन इंक्लूड करते हैं एग लेइंग मोनोट्रीम्स को। आंट ईटर्स को हम एडेंटेट भी कहते हैं क्योंकि उनके पास कोई टीथ नहीं होते and they use basically their long tongues to lap up ants and termites. तो अब समझ आया आंट ईटर्स कैसे होंगे? तो जब नहीं पता लगता है ना तो एक और चीज बताती हूँ, whenever you do not find any kind of image जरूर देखें।
उस ऑर्गेनिज्म की have a look on the image, वो इमेज आपको इतनी ज़्यादा क्लियर होगी कि आपको फिर समझ आ जाएगा वो किस तरीके के मैकेनिज्म है और उनको हम क्या कहते हैं, वो कहाँ पर आपके प्लेस्ड होते हैं। ठीक है, तो वहाँ से भी आप पता लगा सकते हो। Next question, Indian pearl oyster is. अब इंडियन जो पर्ल ऑयस्टर है वो क्या है? ठीक है, तो वो एक आपका है पिंक्टडा है, सेपिया है, लो, या लोलिगो है या सोलन है। Correct answer of this question is option number A. ठीक है जी, तो इसका इंडियन ऑयल ऑयस्टर्स तो इस ऑयस्टर्स तो इसके अंदर आ गए। ठीक है, और जो है आपका है क्या सिलेंड्रिकल स्क्विड्स है, solen is your bivalve mollusc, sepia जो है रेडिश ब्राउन कलर है, सेपिया जो है it's from a Greek word जिसका मतलब क्या होता है आपका कटल फिश। तो जो आपका सेपिया है this is for the cuttle fish, ये आपने कहीं ना कहीं एनिमल किंगडम में भी पढ़ी होती है। ठीक है, तो जनरल से टर्म्स हैं और जनरल से वैसे अगर आप देखो ना इन क्वेश्चंस को, जैसे जैसे आपको आया है मंकीज पे आया है, आपको पर्ल ऑयस्टर पे आया है, अगर आप इसको देखोगे ना तो ये ओरिजिन, ओरिजिन के बेस्ड है, मतलब कि जो पहली लाइन होती है ना हमारी वेरी फर्स्ट लाइन, वहाँ से आपको ये क्वेश्चन आया है। बहुत डेप्थ में नहीं पूछा है आपसे, लेकिन आपसे इसकी इंट्रोडक्शन में से पूछा गया सवाल है, और इंट्रोडक्शन में भी ऐसा है कि कंफ्यूज हो जाओ, राइट। चलो next question, which group of animals was the first to evolve to fly? सबसे पहले जो कौन सा ग्रुप ऑफ एनिमल्स हैं जिन्होंने एवोल्यूशन किया है for the flying? Reptiles, mammals, insects and birds. अगर आप इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे तो आपको पता है रेप्ट, अब आपको अगर इनका मीनिंग पता है तो आपको पता होगा ना तो रेप्टाइल्स होंगे ना ही मैमल्स होंगे, इंसेक्ट और बर्ड्स में से पता नहीं, मैक्सिमम बच्चे बर्ड्स पे लगाएँगे, but the true answer is your insect, क्योंकि insect was the first animal to evolve to fly. तो ये पहले ग्रुप ऑफ एनिमल्स हैं जिनके पास एबिलिटी है फ्लाई करने की। अर्लीस्ट क्रिएचर्स आते हैं आपके जिनके पास ट्रू पावर्ड फ्लाइट जो थी आई थी इसके अंदर, they are evolving this capacity as well. So ये अडेप्टेशन जो है वो आपकी क्या है, इंसेक्ट्स का तो एक सिग्निफिकेंट एवोल्यूशनरी एडवांटेज है, और इसके बाद फिर आपके बर्ड्स आए हैं। ठीक है, इसके बाद आए तो सबसे पहले फ्लाइंग कैपेसिटी जिसके पास देखी गई थी, they were basically the insects. Next question, coelomic fluid helps in the locomotion in. Coelomic fluid जो है वो लोकोमोशन में हेल्प करता है। अब लोकोमोशन क्या होता है आपका? लोकोमोशन इज योर, क्या होता है locomotion? It is from one place to another place, move करने की कैपेसिटी को लोकोमोशन कहते हैं। और मूवमेंट क्या होता है? जब आप एक ही जगह पे खड़े होकर हाथ पैर जैसे मैं हिला रहा हूँ, this is called as movement. तो सिलोमिक फ्लूइड जो है वो कहाँ पर हेल्प करता है, किसकी लोकोमोशन में हेल्प करता है? हाइड्रा, अर्थवॉर्म, फ्रॉग या स्टारफिश। अगर आप इनकी, आपको इनकी क्लासिफिकेशन पता है तो मुझे नहीं लगता कि इस क्वेश्चन को करने में आपको कोई प्रॉब्लम आएगी।
Hence correct answer of this question is B, that is earthworm, क्योंकि सिलोमिक फ्लूइड जो है वो आपका उसका क्या है, कैरेक्टरिस्टिक फीचर है। अर्थवॉर्म्स के पास हाइड्रोस्टैटिक स्केलेटन होता है which is supported by fluid filled coelom जिसको हम कहते हैं, जिनको मूव करने में हेल्प करता है, और जो मूवमेंट होती है इट इज बेसिकली और पेरिस्टाल्टिक कॉन्ट्रैक्शंस। तो ये आपका जनरल, अ, क्लासिफिकेशन से है। फ्लूइड फिल्ड, जो आपका फ्लूइड फिल्ड सिलोम होता है it basically serves as the hydraulic system जो अलाउ करता है अर्थवॉर्म को to extend and contract their segments. तो अर्थवॉर्म देखा है ना आपने, अगर आपको देखना तो आप लोकोमोशन देखिए किसकी, अर्थवॉर्म की। अर्थवॉर्म की लोकोमोशन की आप वीडियो देखो, वहाँ पर आपको समझ आ जाएगा कि वहाँ पर सिलोमिक फ्लूइड बेसिकली करता क्या है। ठीक, next question, characteristic feature of coelenterates, जो आपके सिलेंट्रेट्स हैं उनका कैरेक्टरिस्टिक फीचर। तो अगर आपने कोई और सेशन मेरा देखा हो या कोई और स्टूडेंट जो भी सेशन देख रहे हैं या आप में से कोई भी हो सकता है, ठीक है, एक्स वाई जेड, मुझे मैं पर्टिकुलर किसी के लिए नहीं कह रही हूँ, बट इट इज़ लाइक कि जब आप पुराने सेशन देखोगे मेरे, मैंने हमेशा वहाँ पर एक चीज़ कही है कि हमेशा जो आपको क्वेश्चन आता है वो आपको यूनिक फीचर पे आता है। यूनिक फीचर का मतलब होता है अगर मुझे दो चीज़ों को डिफरेंशिएट करना, अगर मुझे ए को बी से डिफरेंशिएट करना हो तो कोई ऐसी चीज होगी जो सिर्फ ए के पास होगी और बी के पास नहीं होगी, यानी ए के पास अलग फीचर होगा, बी के पास जो फीचर होगा वो दोनों को क्या करेगा, एक ऐसा फीचर, एक या दो ऐसे फीचर होंगे जो उसको क्या करेंगे, एक दूसरे से सेपरेट करेंगे। वही फीचर जो है उसको हम कैरेक्टरिस्टिक फीचर कहते हैं और उसी पे आपको सबसे ज्यादा सवाल पूछे जाते हैं। और मैंने आपको बहुत बार ये चीज बोली है। ये रहा आपका पीवाईक्यू, यहाँ पूछा गया है अगर मुझे सिलेंट्रेट्स के फीचर्स, अब ऐसे तो 10-15 फीचर्स हैं उनके, पर एक फीचर बताओ जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर है, वो डिप्लोब्लास्टिक है, मेसोग्लियन में है, निडोब्लास्ट है या ऑस्टियम प्रेजेंट होता है। ऑस्टिया, ऑस्टियम आपने कहाँ पर पढ़ा है, कैरेक्टरिस्टिक फीचर बताना आपको। सो जो करेक्ट आंसर इसका that is your C, that is cnidoblast. Cnidoblast जो होते हैं दे आर दी, और इसीलिए इनको निडेरिया भी कहते हैं। फाइलम सिलेंट्रेट्स को ही आप क्या कहते हो, निडेरिया, इजंट इट? ठीक है जी, तो ये है आपकी क्या सिलेंट्रेट्स का। अब देख लेते हैं यहाँ पर जो कैरेक्टरिस्टिक फीचर जो है आपका सिलेंट्रेट्स का, जैसे मैंने आपसे कहा है कि ये, ये कौन से आपके ऑर्गेनिजम्स हैं जो इंक्लूड करते हैं जेलीफिश और कोरल्स को। तो कोरल्स और जेलीफिश आपके कहाँ आ रहे हैं, सिलेंट्रेट्स के अंदर। ये भी एक सवाल है, बार बार सवाल पूछा जाता है। प्रेजेंस ऑफ नीडोसाइट्स और नीडोब्लास्ट, और ये बेसिकली है क्या, they are the specialised cells जो क्या कॉज कर, जो क्या कंटेन करते हैं, नेमेटोसिस्ट। अब ये नेमेटोसिस्ट यूजुअली करता क्या है, डिफेंस और कैप्चरिंग करता है प्रे की, defence and capturing of the prey. ये सेल्स जो होते हैं यूनिक है फाइलम के लिए and are involve in the predatory and protective mechanism. मैं फिर से कहा कि दे आर वेरी यूनिक, और ये वर्ड मैं हर बार यूज करती हूँ कि जो भी कैरेक्टरिस्टिक पे क्वेश्चन आता है वो हमेशा यूनिक होता है।
तो अगर आपको प्लांट और एनिमल किंगडम में प्रॉब्लम आ रही है तो आप ऐसा भी कर सकते हो कि उसमें से कोई यूनिक फीचर को जरूर पढ़िए, यूनिक फीचर से क्वेश्चन आते हैं, आप खुद एक्सपेक्टेड क्वेश्चंस निकाल सकते हो जब आप नोट्स को फॉलो करते हो। ठीक है, next question, which type of tissue is blood? Blood किस तरीके का टिश्यू है? टिश्यूज बेसिकली क्या होते हैं? Group of cells are called as tissues. अब ये टिश्यूज क्या करते हैं बेसिकली, इनका काम क्या होता है? टिश्यूज का काम सपोर्ट का भी है, टिश्यूज का काम प्रोटेक्ट करने का भी है, टिश्यूज का काम मैकेनिकल सपोर्ट का भी है। प्रोटेक्शन, एब्जॉर्प्शन, सिक्रीशन, ये सब कुछ टिश्यूज करते हैं। एनिमल टिश्यूज और प्लांट टिश्यूज में दोनों में फर्क होता है और आपको पता है कि they are very different topics. अगर आप टिश्यू करते हो तो प्लांट अलग से करते हो, एनिमल अलग से करते हैं। एनिमल टिश्यूज के अंदर आपके चार तरह के टिश्यूज मेन हैं, जैसे epithelial tissues, connective tissues, muscular tissues, nervous tissues. अब जो आपका एपिथेलियल है वो आपका बेसिकली प्रोटेक्शन का काम करता है, सिक्रीशन का भी काम करता है समटाइम्स। अब जो आपका कनेक्टिव टिश्यू है वो क्या काम करता है आपका? कनेक्ट करता है ऑर्गन्स को from one to another one. जो मस्कुलर है वो मसल्स बनाते हैं, जो नर्वस है वो नर्वस सिस्टम्स के अंदर प्रेजेंट है, नर्व्स के अंदर प्रेजेंट होता है। तो ये आपके चार तरह के कनेक्टिव टिश्यू आपके सॉरी टिश्यूज हैं। तो कनेक्टिव टिश्यू वो होता है जो एक दूसरे को कनेक्ट करता है। तो ब्लड क्या करता है, यहाँ पूछा गया ब्लड किस तरीके का टिश्यू है, कनेक्टिव है, एपिथेलियल है, कार्डियक है या मस्कुलर। कार्डियक का मतलब हार्ट, ब्लड हार्ट में थोड़ी फ्लो करता है, सिर्फ हार्ट में नहीं करता है, हार्ट में करता है लेकिन सिर्फ हार्ट में नहीं करता, इसलिए cardiac is not the correct answer. Muscular muscles के अंदर है, इसलिए not the correct answer. Muscles, अब ब्लड ना सारी जगह है, एपिथेलियल भी है, कार्डियक भी है, कनेक्टिव भी है, मस्कुलर भी है, यानी हर चीज को क्या करता है, कनेक्ट करता है, इसलिए जो ब्लड है it is your connective tissue और you can say that it is a very specialised connective tissue. फिर आपके कनेक्टिव टिश्यू फर्दर दो में डिवाइड हो जाते हैं, डेंस और लूजली पैक्ड। ठीक है, तो वो फर्दर है, इसीलिए कह रही हूं कि हर एक टॉपिक को जब आप करोगे डिटेल में करोगे तो आपको वहां पर समझ आएगा कि किस तरीके से आपको इसको फॉलो करना है। एपिथेलियल टिश्यूज जो होते हैं वो बेसिकली आपके प्रोटेक्टिव लेयर बनाते हैं into the 90% of the body is made up of your epithelial cells. Squamous epithelial, ciliated, columnar, ये सारी चीजें आपको देखनी है कि कौन सा टिश्यू जो है वो कहां पर प्रेजेंट होता है। ठीक है, next question, antibodies are produced by, produced by, main focus आपको यहां पर करना है, प्रोड्यूस्ड बाय एंटीबॉडीज। अब अगर आपने ब्लड को बहुत अच्छे से किया हो ना तो आपको समझ आएगा ब्लड के अंदर ही सारी चीजें होती हैं, इजंट इट? प्लाज्मा भी होता है, लिम्फोसाइट्स भी हैं, आरबीसी भी है, टी सेल्स भी हैं। एंटीबॉडीज कौन प्रोड्यूस करता है यहाँ पर? तो जो देखो जिसका करेक्ट आंसर है वो है आपका basically option number B, that is plasma cells. अब अगर मैं ब्लड को कॉम्पोजिशन, अब मैं डिटेल में तो नहीं बता सकती यहाँ पर एक्सप्लेन, तो ब्लड तो बहुत बड़ा चैप्टर है, बट वैसे बता देती हूँ ब्लड के अंदर आपका प्लाज्मा भी है, है ना, और ये आरबीसीज क्या है, दे आर ब्लड सेल्स जो आपकी क्या करते हैं, एक ऑक्सीजन के लिए है, और ये ब्लड सेल्स जो है वो आपके क्या है, आरबीसीज एंड डब्ल्यूबीसीज। तो डब्ल्यूबीसी बेसिकली डिफेंस के लिए है, है ना, ये डिफेंस के लिए चलता है। और ये वाला जो आरबीसी है this is for your oxygen supply. तो ये क्या करते हैं, आपके ऑक्सीजन को सप्लाई करते हैं, ठीक है। अब एंटीबॉडीज कब प्रोड्यूस होती हैं? जब आपके क्या होते हैं, बॉडी में किसी तरह का इन्फेक्शन होता है। तो ये जो डब्ल्यू बी सीज होते हैं ये आपके ग्रैन्युलोसाइट्स, ए ग्रैन्युलोसाइट्स भी होते हैं। इसमें आपके जो ग्रैन्युलोसाइट्स हैं, देखो ए ग्रैन्युलोसाइट्स है और ग्रैन्युलोसाइट्स है। ग्रैन्युलोसाइट्स के अंदर तीन है आपके, इओसिनोफिल्स, बेसोफिल्स और न्यूट्रोफिल्स। इनको ना सबको डिटेल में करते हैं हम, ठीक है। मैं आपको क्रक्स बता रही हूँ चैप्टर का। ए ग्रैन्युलोसाइट्स के आप you study about the monocytes and lymphocytes, ये बन गए। अब ये फर्दर लिम्फोसाइट्स दो तरह के होते हैं, T cells and B cells, cell mediated और ह्यूमोरल जो होते हैं ये होते हैं। अब ये टी सेल्स, एक और लिम्फोसाइट्स होते हैं जिनको हम एनके सेल्स कहते हैं, नेचुरल किलर सेल्स भी होते हैं। टी सेल्स जो होते हैं आपके वो क्या होते हैं, basically are your killer cells, direct attack करते हैं। तो ये बेसिकली और डायरेक्ट किलर, ये किलर सेल्स होते हैं, ये डायरेक्ट किल करते हैं बिना किसी वो कर, जैसे आर्मी होती है वैसे। बी सेल्स को we call them as memory cells, क्योंकि वो याद रखते हैं कि कौन से टाइम में किस बॉडी में किस तरीके का इन्फेक्शन हुआ था। अब ये बी सेल्स क्या करते हैं, ये प्लाज्मा को एक्टिवेट करते हैं to produce further kind of antibodies. ये एंटीबॉडीज जो होती है they are basically made up of your proteins, और क्योंकि ब्लड के अंदर प्लाज्मा में ही आपकी मैक्सिमम प्रोटीन्स भी प्रेजेंट होती है, जैसे कि प्रोटीन्स जो ब्लड के अंदर प्रेजेंट होती है they are your albumin, fibrinogen और ग्लोब्यूलिन, जो आपका हीमोग्लोबिन बनाते हैं। तो ये कुछ आपकी क्या है, क्रक्स है। तो जो क्वेश्चन आया है वो आया आपका antibodies are produced by, so the correct answer is plasma cells. I hope कि आपको क्लियर होगा। So this is the general preview of the chapter, how you read about the blood. अब इसमें आप एक एक चीज को बहुत डेप्थ में, बहुत डिटेल में, मैकेनिज्म के साथ, फर्दर इसकी प्रॉपर फंक्शन के साथ आपको ये करना है, and it takes a lot of time as well. और ये सारी चीजें मैंने आपको कोर्स के अंदर करवा रखी हैं, इसलिए कहती हूँ जल्दी से जाओ और पीजीटी में एनरोल हो जाओ, क्योंकि ये एक एक चीज जो है वो आपको it has been explained into the course. Done. Next, pancreas secrete करता है इंसुलिन, ग्लूकागन, पैनक्रियाटिक जूसेस। अब देखो पैनक्रियाज क्या क्या सिक्रीट करता है, इंसुलिन भी करता है, ग्लूकागन, ये दोनों क्या है, ये हार्मोन्स है, ठीक है। और जूसेस क्या है, यानी कि एंजाइम है। अब as far as I am concern about my concept, तो मेरे हिसाब से तो if I am a learner, hormones जो प्रोड्यूस करते हैं उनको हम कहते हैं एंडोक्राइन ग्लैंड्स, और एंजाइम्स जो प्रोड्यूस करते हैं with the help of duct उनको हम कहते हैं एक्सोक्राइन ग्लैंड्स। लेकिन पैनक्रियाज के पास तो दोनों है, इसलिए पैनक्रियाज को we call it as the mixocrine gland. इसलिए हम इसको क्या कहते हैं, मिक्सोक्राइन ग्लैंड कहते हैं, क्योंकि दोनों फंक्शन जो है वो परफॉर्म करता है। तो इस हिसाब से आपका आंसर जो बन गया वो बन गया D, that is all of these.
ठीक है, इंसुलिन और ग्लूकागन जो है ये आपके हार्मोन्स हैं, they are secreted by your pancreas basically for the glucose level. और पैनक्रियाटिक जूसेस जो ट्रिप्सिन, कीमोट्रिप्सिन, ये जितने भी जूसेस होते हैं they are basically for the digestion of proteins. तो ये हो गया आपका mixocrine glands. Next question, what is common in both striated and cardiac muscle? ठीक है, मसल सेल, तो दोनों में कॉमन क्या है? In both striated and cardiac muscle cells. तो स्ट्राइएटेड और कार्डियक मसल सेल्स में कॉमन क्या है? शेप, नंबर, कॉन्ट्रैक्शन या स्ट्राइएशंस। ऑब्वियसली स्ट्राइएशंस। जो आपकी कार्डियक सेल्स होते हैं वो भी, कार्डियक मसल सेल है वो भी कैसे हैं? स्ट्राइएटेड हैं। तो आंसर इज स्ट्राइएशन। शेप नंबर का नहीं, नंबर सेम नहीं होता, शेप, शेप सेम नहीं होती है, बट इनका जो स्ट्राइएशन का होता है वो कॉन्सेप्ट that is similar. Striped appearance है अंडर द माइक्रोस्कोप, क्योंकि इनके पास क्या होती है? कॉन्ट्रैक्टाइल प्रोटीन्स। तो हार्ट भी आपको कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करता है और मसल भी कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्स करती है। ठीक है, so this is your within the cell, that is why we call them as the striations के बीच में उनमें क्या है? कॉमन है दोनों में। Last question of the session is the molecule that is the main source of ATP synthesis. ATP synthesis के लिए सबसे मेन सोर्स क्या है? बहुत ही सिंपल क्वेश्चन है। अगर एटीपी क्या है आपका? Energy currency of the cell है और एनर्जी मॉलिक्यूल है जो हमारी बॉडी के अंदर क्या देता है? एनर्जी देता है। अब यहाँ पर पूछा है कि मेन सोर्स क्या है एटीपी का? ग्लूकोज, ट्राइग्लिसराइड्स यानी कि लिपिड्स की बात हो रहा है, प्रोटीन्स या कोलेस्ट्रॉल। कोलेस्ट्रॉल भी लिपिड का फॉर्म है। तो एटीपी जो फॉर्मेशन होती है ना, it is always from the glucose. तो ग्लूकोज ही होता है ना, ऑक्सीडेशन ग्लूकोज की नहीं होती, ग्लाइकोलिसिस होना और ये सारे प्रोसेस, मेटाबॉलिज्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स। ये जो टॉपिक है you do it into the topic called as metabolism of carbohydrates. तो ये आपके सिलेबस में भी है कहीं ना कहीं। तो this is your metabolism of carbohydrates, this is important one. यहां से आपको पता चलता है कि आपका क्या है, एनर्जी करेंसी है। So that is all for today's session. इस सेशन के अंदर हमने जो है PYQs we have explained. I hope कि आपको चीजें समझ आई हैं, आपको एक्सप्लेनेशन भी समझ आई होगी। देखो एक्सप्लेन करना, जब हम एक्सप्लेनेशन, जब मैं आपको बेसिकली मैं आपको एक्सप्लेनेशन बता रही हूँ, तो दो जो मेन चीज है मेरा बताने का, वो मेन ये भी है कि आपको ये पता चले कि आपको कौन सी चीज किस लेवल पर करनी है, और जब हम तैयारी करते हैं, जब हम कोई टॉपिक कर रहे हैं तो हमें वो किस लेवल का करना है, ठीक है, और एक क्लियर पिक्चर ड्रॉ हो जाती है आपके सामने, ठीक है। तो चार ऑप्शंस थे, हमने देखा है मैक्सिमम क्वेश्चंस के अंदर कि वो किस तरीके से आपको करना है। कुछ क्वेश्चंस डायरेक्ट होते हैं जिसमें एक्सप्लेनेशन नहीं, वो डायरेक्ट ओरिजिन से क्वेश्चन आए होते हैं, वो डायरेक्ट डेफिनेशन से क्वेश्चन है, तो उसमें हम कुछ नहीं कर सकते। डेफिनेशन में हम चार ऑप्शंस की डेफिनेशन नहीं बदल सकते हैं और कुछ नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये सारी चीजें हैं। तो जहां पर लगता है कि मैंडेटरी है, यहाँ पर आपका पूरा का पूरा कॉन्सेप्ट लगेगा। मैं वहां कोशिश करती हूँ कि मैं आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम चीजें बता सकूं। अब क्योंकि आपको एक सेशन के अंदर इतनी सारी चीजें तो नहीं पढ़ा सकते एक बार में, ब्लड फिर एनिमल, अ, क्लासिफिकेशन, इसीलिए तो we have design the course, क्योंकि वहां पर आपका एक पर्टिकुलर जो है प्रॉपर गाइडेंस हो रही है, आपको प्रॉपर चीजें समझ आ रही हैं, आपके प्रॉपर लेक्चर्स हो रहे हैं, जहाँ पर आपको चीज़ें जो है वो डेली की डेली आपके माइंड में जा रही हैं, आपके प्रैक्टिस हो रही है चीज़ों की, आपके कॉन्सेप्ट क्लियर हो रहे हैं, आपको अगर अगर आपको डाउट भी आ रहा है तो वो डाउट भी क्लियर हो रहा है। तो ये क्या है, आपका एक अरेंजमेंट होती है जहाँ पर हर एक चीज़ जो है आप अपने गोल तक पहुँचने के लिए, अचीव करने के लिए उसको you go through a objectives. तो कुछ ऑब्जेक्टिव्स हैं टू अचीव योर एम और टू अचीव योर गोल। ठीक है जी, so that is all for today session. मिलते हैं नेक्स्ट सेशन के अंदर नए क्वेश्चन के साथ। Till then thank you and have a nice day. Bye bye, take care.